नमस्कार दोस्तों, पशु परिचर भर्ती भाग ब के अंदर पशुपालन से रिलेटेड हम देख रहे थे 1500 महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, जिनका आज ये रहेगा नौवां वीडियो यानी पार्ट नंबर नौ, भाग नंबर नौ रहेगा, जिसके अंदर 801 से लेकर 900 तक के कंप्लीट क्वेश्चन है वो इस क्लास के अंदर हम देखने वाले हैं दोस्तों। तो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन क्लास ये रहेगी, इसलिए जो भी 100 क्वेश्चन आ जाते हैं इनको स्पीड के साथ देखें। और कक जो अभी तक एक से लेकर आठ भाग हुए हैं हमारे, वो पशुपालन 1500 पर्सन के नाम से जो प्लेलिस्ट बनी हुई है उस पर उपलब्ध है। कंप्लीट की complete PDF Kuchaman online classes app है उस पर उपलब्ध है, जिसमें नोट्स प्लस ये प्रश्न उत्तर आपको सब मिल जाएंगे दोस्तों। तो जो भी प्यारे मित्र हमारे साथ जुड़ चुके हैं, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने का काम सबसे पहले करना है। कोई भी डाउट है तो इंस्टाग्राम दे रखा है, आइए जुड़िए दोस्तों। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, गाय की नॉर्मल पल्स होती है, गाय की नॉर्मल पल्स कितनी होती है? 40 से 50, 40 से 50, तो चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका, बछड़े की बछड़े की कास्ट्रेशन की उम्र सप्ताह में है कितनी दोस्तों? सप्ताह में दी गई है ये, तो सही रहेगी आठ से दस सप्ताह, नंबर तीन ऑप्शन आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, बछड़े की सींग रोदन की उम्र दिनों में, बछड़ू का अगर सींग रोदन करना है तो उम्र सही रहेगा आपका ऑप्शन नंबर दो यहां पे दस से पंद्रह दिन, दस से पंद्रह दिन दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, गाय को एक मिल्क एक किलोग्राम मिल्क प्रोडक्शन हेतु शुष्क पदार्थ की आवश्यकता होती है कितनी? दो से पांच किलोग्राम, तो ऑप्शन दो है जो आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पांच है, सौ किलोग्राम शारीरिक भार के भैंस को शुष्क पदार्थ चाहिए, कितना चाहिए? तो यहां पे तीन किलोग्राम, कितना? तीन किलोग्राम, ऑप्शन तीन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह है, आहार सौ किलोग्राम शारीरिक भार के गाय को आहार में शुष्क पदार्थ कितना चाहिए, कितना चाहिए? तो यहां पे आपका सही रहेगा दो पॉइंट पांच किलोग्राम, ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात है, लखनऊ का मुर्गा निम्न में से किसे कहते हैं? लखनऊ का मुर्गा कहते हैं किसको? असील को दोस्तों, किसको कहते हैं? असील को। नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, किस ब्रीड के पक्षी का काला मांस होता है? किस नस्ल के पक्षी का काला मांस होता है? तो यहां पे सही रहेगा कड़कनाथ, कड़कनाथ, ऑप्शन तीन है जो आपका सही रहेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, भारत की अच्छी डेयरी ब्रीड है, भारत की अच्छी डेयरी ब्रीड है कौन सी है? साहिवाल। कौन सी है? साहिवाल, नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस है, भारतवर्ष की बारवाक गोवंश की ब्रीड है, भारतवर्ष की बारवाक, भारत की बात हो रही है यहां पे, तो भारवाहक गोवंश की अमृत महल। कौन सी है? अमृत महल। नंबर तीन ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की भारवाहक गोवंश की ब्रीड है। राजस्थान की भारवाहक गोवंश है, उसकी ब्रीड कौन सी है? कौन सी है? तो नंबर दो ऑप्शन आपका सही रहेगा, कौन सी है? नागौरी दोस्तों। कौन सी है? नागौरी। क्वेश्चन नंबर बारह, सबसे अच्छी द्विकाजी गोवंश ब्रीड है। सबसे अच्छी द्विकाजी गोवंश ब्रीड कौन सी है? नंबर तीन ऑप्शन सही रहेगा, कांकरेज। कौन सी है? कांकरेज दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, गोवंश में किसे लाल ब्रीड कहते हैं? गोवंश के अंदर लाल ब्रीड के नाम से किसको जाना जाता है? तो ऑप्शन एक देखिए, साहिवाल को। किसको? साहिवाल। नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, पतिनुमा कान किस गोवंश की पहचान है? पतिनुमा कान किस गोवंश के होते हैं? तो ऑप्शन दो सही रहेगा, गिर के। किसके होते हैं? गिर के। नंबर दो ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, सफेद सिंधी किस ब्रीड के पशु को कहते हैं? सफेद सिंधी किस ब्रीड के पशु को कहते हैं? तो सही रहेगा थार पारकर। नंबर तीन ऑप्शन सही रहेगा यहां पे। अगला क्वेश्चन, सांचोर किस गोवंश का उपनाम है? सांचोरी कहते हैं। तो सांचोर, सांचोरी नहीं सांचोर, सांचोर है कांकरेज का उपनाम। यह क्वेश्चन हटकर आया दोस्तों भी। अगला क्वेश्चन है, नावेल फ्लैप किस ब्रीड के गोवंश में नहीं होता है? किस में नहीं होता है? तो ऑप्शन दो देखिए, नागौरी में नहीं होता है। किस में नहीं होता है? नागौरी के अंदर। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्न में से राजस्थान की सबसे अधिक दूध देने वाली गाय, राजस्थान की सबसे अधिक दूध देने वाली गाय कौन सी है? राजस्थान की बात हो रही है तो ऑप्शन एक देखिए, गिर है आपकी। कौन सी है? गिर। नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, वे पशु जो अपने शरीर का तापमान सभी वातावरण में भी बनाए रखने में सक्षम होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं होमियोथर्मल। होमियोथर्मल, देखिए दो नंबर ऑप्शन होमियोथर्मल, नंबर दो ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, वह मादा पशु जो के जो हमेशा मद में रहता है, वह मादा पशु जो हमेशा मद में रहता है, वो बुलर भी उसको कहते हैं, बुलर भी उसको कहते हैं। और उसका अन्य नाम है, जो अन्य तीन नंबर ऑप्शन है ना आपका, निमोमेनिक के नाम से भी उसको जानते हैं। तो एक व तीन ऑप्शन चार यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, विश्व की भारी भरकम गोवंश, विश्व की भारी भरकम गोवंश होती है होलिस्टन। कौन सी? होलिस्टन। नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस है, करण स्विस किसका संकरण है?
करण स्विस है ना, ये किसका संकरण है? तो ये साहिवाल का क्रॉस ब्राउन स्विस, यानी किसका? साहिवाल और ब्राउन स्विस का संकरण है। नंबर दो ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, करण फ्रिज किसका संकरण है? करण स्विस नहीं, करण फ्रिज किसका स्विस संकरण है? तो नंबर एक ऑप्शन देखिए, थार पारकर और होलिस्टन का। किसका है? थार पारकर और होलिस्टन का संकरण है। अगला क्वेश्चन, जर्सी गोवंश का उद्गम स्थान है। जर्सी गोवंश का उद्गम स्थान कहां पर है? तो नंबर तीन ऑप्शन सही रहेगा आपका, इंग्लैंड दोस्तों। कहां पर? इंग्लैंड। अगला क्वेश्चन, होलिस्टन फ्रीजन का उद्गम स्थान, होलिस्टन फ्रीजन का उद्गम स्थान कौन सा है दोस्तों? कहां पर है? होलिस्टन, होलैंड। नंबर एक ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन छब्बीस है, कास्ट्रेशन किए गए नर भेड़ को कहते हैं, कास्ट्रेशन किए गए नर भेड़ को कहते हैं वीडर। क्या कहते हैं? वीडर। नंबर तीन ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, भेड़ जिनका रोमन नोज होता है, भेड़ जिनका रोमन नोज होता है वो चोखला और जैसलमेरी, चोखला और जैसलमेरी दोनों है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर चार, एक व दो आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, छह माह की बकरी को कहते हैं, छह माह की जो बकरी होती है उसे क्या कहा जाता है? गोटलिंग। छह माह की बकरी गोटलिंग। नंबर तीन ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस, निम्न में से कौन सा रोग मुर्गी के नहीं होता है? ऐसा रोग जो मुर्गी में नहीं होता है। रानी सवेत, रानी खेत है, ये सवेत नहीं है, रानी खेत, रानी खेत है, गंबोरी गलगोटू रोग नहीं होता है। नंबर तीन वाला है ना गलगोटू, ये मुर्गी में नहीं होता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, राजस्थान की दूध देने वाली भेड़, यानी अच्छा दूध देने वाली भेड़ की बात हो रही है, तो कौन सी है? ऑप्शन नंबर चार वाली कौन सी है? सोनाड़ी भेड़। कौन सी है? सोनाड़ी नस्ल की भेड़ दोस्तों। अगला क्वेश्चन, बकरी जो भेड़ की तरह ही होती है, बकरी जो भेड़ की तरह दिखती है, भेड़ की तरह होती है, वो है आपकी अंगोरा। कौन सी है? अंगोरा। नंबर तीन ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, गरीब का बैंक कौन सा पशु है? गरीब का बैंक किसे कहते हैं? बकरी को। गरीब का फ्रीज, गरीब का बैंक बकरी को कहते हैं। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, गाय को किस नाम से जाना जाता है? गाय को किस नाम से जाते हैं? तो बोस इंडिकस, बोस इंडिकस के नाम से गाय को जानते हैं। नंबर दो ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, हांसिया के बाती के सींग किस भैंस के होते हैं? हांसिया के बाती के सींग है वो किसके होते हैं? तो नंबर तीन ऑप्शन सुरती के। किसके होते हैं? सुरती के दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, मेहसाना भैंस किसका संकरण है? मेहसाना भैंस है ना, ये किसका संकरण है? तो यहां पे देखिए नंबर तीन ऑप्शन सही रहेगा, मुर्रा व सुरती का। मुर्रा व सुरती का संकरण मेहसाना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपका, पेन बैलेंस साधारणतया किसका वजन लेने के काम आता है? पेन बैलेंस की बात हो रही है तो किसका वजन काम आता है?
मुर्गी व प्रयोगशाला पशु का। नंबर दो व तीन यहां पे सही रहेगा, ऑप्शन नंबर चार आपका। अगला क्वेश्चन, किस भेड़ की आंख में भुओं पर भूरी धारी होती है? किस भेड़ की आंख की जो भुएं होती है आंख के ऊपर की ओर, उनमें भूरी धारी होती है, किसमें होती है? पुंगल में दोस्तों, पुंगल में। नंबर दो ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, भारतवर्ष की मेरिनो भेड़, भारतवर्ष की मेरिनो भेड़ किसे कहते हैं? चोकला को। किसको कहते हैं? चोकला। नंबर तीन ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका, भारतवर्ष में सबसे बारीक ऊन किस भेड़ की होती है? भारतवर्ष में सबसे बारीक ऊन किस भेड़ की होती है? तो सही रहेगा नंबर तीन चोकला की दोस्तों। किसकी होती है? चोकला की। क्वेश्चन नंबर चालीस, चालीस नंबर है, लोई किस भेड़ से प्राप्त होती है? लोई होती है बाकरवाल से। यह अच्छा क्वेश्चन आया दोस्तों, लोई किस भेड़ से प्राप्त होती है? बाकरवाल। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन इकतालीस, गाय व भैंस की कौन सी उम्र होती है जिसमें वह वृद्ध कहलाने लग जाती है? कौन सी उम्र? बारह वर्ष के बाद। नंबर चार ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन बयालीस, गाय के बच्चे को कहते हैं, गाय का बच्चा क्या कहलाता है? काप कहलाता है। गाय का बच्चा काप कहलाता है। नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, कुत्ते को बच्चे को क्या कहते हैं? जो कुत्ता का बच्चा होता है उसे कहते हैं पप। क्या कहते हैं? पप। नंबर दो ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन चवालीस, बकरी के बच्चे को कहते हैं, बकरी का जो बच्चा होता है उसे क्या कहते हैं? बकरी का बच्चा कहलाता है किड। क्या कहलाता है? किड। नंबर तीन ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, सुअरी के बच्चे को क्या कहते हैं? सुअरी का बच्चा कहलाता है, सुअरी का बच्चा पूछा आपको कि सुअरी का बच्चा क्या कहलाता है? पिगलेट कहलाता है, पिगलेट। सुअरी का बच्चा पिगलेट। नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, भेड़ के बच्चे को कहते हैं, भेड़ का बच्चा मेमना, भेड़ का बच्चा मेमना कहलाता है। नंबर एक ऑप्शन सही यहां पे रहेगा दोस्तों। क्यों? तो सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, गाय, गाय के स्थायी दांतों का फार्मूला। गाय के स्थायी दांत, आराम से देखिए, एक एक चीज को समझिए। यह होता है दोस्तों गाय के स्थायी दांतों का फार्मूला, ऑप्शन चार आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, कुत्ते के स्थायी दांतों का फार्मूला तीन बट्टा तीन, एक बट्टा एक, चार बट्टा चार, दो बट्टा तीन। ये कुत्ता के स्थायी दांतों का फार्मूला होता है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उनपचास, निम्न नस्लों में से कौन सी दूध नस्ल की गाय नहीं है? दूध नस्ल की गाय कौन सी नहीं है? दूध नस्ल की गाय नहीं है, साहिवाल है, हरियाणा नहीं है दोस्तों। नंबर दो ऑप्शन आपकी सही रहेगा। क्वेश्चन पचास, कौन सी भेड़ की नस्ल नर रेम्बुलेट व मादा चोकला का क्रॉस है? नर रेम्बुलेट मादा चोकला का क्रॉस कौन सा है? तो सही रहेगा अविवस्त्रा।
अविवस्त्रा। नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन इक्यावन, मारवाड़ी बकरी का रंग होता है, मारवाड़ी बकरी का रंग कैसा होता है? तो ऑप्शन एक काला। कैसा होता है? काला रंग होता है। क्वेश्चन बावन है, कौन सी बकरी स्टोल फीड की नस्ल नहीं है? कौन सी बकरी स्टोल फीड की नस्ल नहीं है? कौन सी बकरी नहीं है? तो ऑप्शन तीन देखिए, सिरोही। सिरोही नस्ल की बकरी है ना, वो स्टोल फीड की नस्ल नहीं है। अगला क्वेश्चन, भेड़ू को यदि दिन की रोशनी कम मिलती है, भेड़ू को अगर दिन की रोशनी कम मिलती है तो प्रजनन बढ़ जाता है। क्या हो जाता है? प्रजनन बढ़ जाता है। नंबर दो ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौपन, मादा बीकानेरी व नर मेरिनो से उत्पन्न हुई भेड़, मादा बीकानेरी नर मेरिनो से उत्पन्न हुई कौन सी? हिसारडेल। हिसारडेल या हिसारडेन। ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, गोवंश को गिराने का सबसे अच्छा तरीका, गोवंश को गिराने का सबसे अच्छा तरीका होता है रिफ्यूज मेथड। कौन सा होता है? Refuge method. नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन, भेड़ों में पहचान करने का अच्छा तरीका है, भेड़ों में पहचान करने का अच्छा तरीका टेटोइंग। कौन सा है? टेटोइंग। नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, रिंडी किस नस्ल का स्थायी नाम है? रिंडी किस नस्ल का स्थायी नाम है? तो सही रहेगा ऑप्शन नंबर चार, किसका है? गिर का स्थायी नाम है रिंडी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, वृद्ध पशु जिसके एक अथवा दो दांत गिर जाते हैं क्या कहते हैं? उसे कहते हैं ब्रोकन माहूत। ब्रोकन माहूत। नंबर तीन ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 59, कौन सा पशु पाइडोरुमिनेंट है? कौन सा पशु पाइडोरुमिनेंट है? तो ऑप्शन एक कौन सा है? ऊंट है दोस्तों। नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर साठ, अविकालीन किसका संकरण है? अविकालीन, अविकालीन किसका संकरण है? तो देखिए रेम्बुलेट व मालपुरा का, रेम्बुलेट व मालपुरा का संकरण है अविकालीन। नंबर तीन ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकसठ, dairy goat breed, dairy goat breed कौन सी है? तो ये रही जमुना पारी। कौन सी है? जमुना पारी। नंबर दो ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बासठ है, मिल्क क्वीन कौन सी बकरी कहलाती है? दूध की रानी कौन सी बकरी? तो ऑप्शन दो सानेन। कौन सी है? सानेन नस्ल की बकरी दोस्तों। क्वेश्चन 63 है, कौन सी भेड़ की नस्ल ऑस्ट्रेलियन मेरिनो नर व बीकानेरी भेड़ का क्रॉस है? कौन सी भेड़ की नस्ल है ये? तो यह है हिसारडेल। नंबर चार ऑप्शन आपका सही रहेगा दोस्तों। समझ गए? पहले भी ये क्वेश्चन आया था, वहां पर ऑस्ट्रेलियन मेरिनो नर, वहां पर सीधा था मेरिनो नर व बीकानेरी मादा, ये दिया हुआ था। अब ऑस्ट्रेलियन मेरिनो नर आ गया, तो ये चीजें याद करने वाली होती है। अगला क्वेश्चन, भेड़ों को गर्भित होने का प्रजनन समय होता है, भेड़ों को गर्भित होने का प्रजनन समय प्रजनन कोई सा भी समय मार्च अप्रैल भी हो सकता है, जून जुलाई सितंबर अक्टूबर, उपरोक्त सभी है दोस्तों। नंबर चार ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, अंगोरा के बालों को क्या कहते हैं? अंगोरा के बालों को क्या कहते हैं? तो सही रहेगा मोहेर। क्या कहते हैं? मोहेर। ऑप्शन चार सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छियासठ, भेड़ों में पहचान हेतु सबसे अच्छा वह भेड़ पालक द्वारा काम में लिया जाने वाला तरीका है। भेड़ों की बात हो रही है यहाँ पे, भेड़ों की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो बताइए कौन सा है? कलरिंग, कलर करना दोस्तों, धब्बा बना दिया जाता है भेड़ के ऊपर। नंबर तीन ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, वे पशु जो अपने शरीर का तापमान वातावरण में भी बनाए रखने में सक्षम होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें होमियोथर्मल कहते हैं। ये पहले भी आया दोस्तों, रिपीट हुआ ये क्वेश्चन। नंबर दो ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन अड़सठ, ब्राउन स्विस गोवंश का उद्गम स्थान है। ब्राउन स्विस गोवंश है उसका उद्गम स्थान, तो नंबर तीन ऑप्शन देखिए स्विट्जरलैंड। कौन सी जगह है? स्विट्जरलैंड है दोस्तों। क्वेश्चन सिक्सटी नाइन है, गिर नस्ल की गाय का उद्गम स्थान। गिर नस्ल की जो गाय है उसका उद्गम स्थान कहां पर है? तो नंबर एक ऑप्शन गुजरात में, ऑप्शन एक सही रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, गोवंश की उम्र किस तरीके से पता की जाती है? गोवंश की उम्र दांतों के द्वारा, सींग के छलों के द्वारा और उसके स्वास्थ्य से, तीनों तरीके से पता करते हैं जो गाय को पालते हैं वो। उपरोक्त सभी, ऑप्शन नंबर चार आपका सही रहेगा। क्वेश्चन सेवेंटी रूमिनेंट एनिमल में निम्न में क्या विशेषता होती है? क्या होती है? पहले देखिए, केनाइन दांत अनुपस्थित होते हैं, ऊपर के अगले दांत अनुपस्थित होते हैं, डेंटल पेड उपस्थित होता है। उपरोक्त सभी रूमिनेंट जो एनिमल है उसकी विशेषताएं हैं। चार नंबर ऑप्शन है जो आपका यहाँ पे सही रहने वाला है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, दुनिया में ब्लैक बंगाल बकरी की नस्ल किस चीज के लिए प्रसिद्ध है? किसके लिए? ग्लोसी किड त्वचा के लिए, ग्लोसी किड त्वचा के लिए। नंबर तीन ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, वह मादा भेड़ की नस्ल जिसके सींग होते हैं, वह मादा नस्ल की भेड़ जिसके सींग होते हैं, चोकला, मगरा, मालपुरा, तीनों के नहीं होते हैं, कोई नहीं। ऑप्शन चार आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, ऊंट का औसतन जीवन काल होता है, ऊंट का औसतन जीवन काल, तो नंबर तीन ऑप्शन देखिए आपका चालीस वर्ष होता है। कितना होता है? चालीस वर्ष दोस्तों। क्वेश्चन पचहत्तर, पशु के जब सभी स्थायी दांत उग जाते हैं, पशु के जब सभी स्थायी दांत उग जाते हैं उसे कहते हैं फुल माउथ। क्या कहते हैं? Full mouth. Number एक ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन सेवेंटी सिक्स, स्वर किस प्रकार का पशु है?
स्वर किस प्रकार का है? तो, तो अरुमंती प्रकार का। किसका है? अरुमंती प्रकार का। नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन सतहत्तर, छह से आठ माह के उम्र की मादा सूरी को कहते हैं। छह से आठ माह की उम्र की जो मादा सूरी होती है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं मोडियन गिल्ट। मोडियन गिल्ट। नंबर तीन ऑप्शन है जो सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, गर्भित सूरी को क्या कहते हैं? जो गर्भित सूरी है उसको क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? तो सही रहेगा ग्रेविड सुअरी। क्या कहते हैं? ग्रेविड सुअरी। नंबर चार ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 79, सबसे अच्छी ब्रॉयलर ब्रीड है। सबसे अच्छी ब्रॉयलर ब्रीड है कौन सी है? कार्निस। कौन सी है? कार्निस। नंबर दो ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अस्सी, वह युवा युवा सुअरी जो प्रजनन कार्य हेतु रखने तथा गर्भित नहीं हुई है उसे कहते हैं। प्रजनन कार्य के लिए तो सुअरी को रखा लेकिन वो गर्भित नहीं हुई, उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है ये, उसे कहेंगे गिल्ट। क्या कहेंगे? गिल्ट। नंबर एक ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, सुअरों के आवास को कहते हैं। सुअरों का जो आवास होता है उसे क्या कहते हैं? स्टे कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टे। नंबर दो ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन बयासी, वयस्क नर व मादा घोड़ा कहलाता है। वयस्क नर ये और मादा घोड़ा कहलाता है। मादा घोड़ी, घोड़ा नहीं घोड़ी, क्या कहलाता है? तो वयस्क नर कहलाता है, कहलाता है स्टेलियन, वह मादा घोड़ी कहलाती है मेयर। स्टेलियन व मेयर। यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है, अभी बता रहा हूं। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन 83 है, ऊंटनी के प्रजनन की वयस्क उम्र होती है। ऊंटनी का जो प्रजनन है उसकी वयस्क उम्र क्या होती है? तो नंबर एक ऑप्शन चार वर्ष। क्या होती है? चार वर्ष होती है। नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, गोवंश में कास्ट्रेशन की उम्र है। गोवंश में कास्ट्रेशन की उम्र होती है आठ से दस सप्ताह। नंबर तीन ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, ऊंटनी के थनों की संख्या होती है। ऊंटनी में थनों की संख्या कितनी होती है? चार होती है दोस्तों। कितनी होती है? चार। नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, ऊंटों का ब्रीडिंग सीजन रूटिंग ऋतु होती है। जो ऊंटों है उनका ब्रीडिंग रंटिंग जो ऋतु है वो कब होती है? तो ऑप्शन एक देखिए, मार्च से नवंबर। मार्च से नवंबर, ऑप्शन एक सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, ऊंटों के दांतों का फॉर्मूला बता दीजिए। ऊंटों के दांतों का फार्मूला एक बट्टा तीन, एक बट्टा एक, तीन बट्टा दो, तीन बट्टा तीन, ग्यारह तैतीस, इकतीस तेईस, ये रहा ऑप्शन नंबर चार आपका सही रहेगा यहाँ पे। क्वेश्चन अट्ठासी, ऊंट में कुल दांत होते हैं। ऊंट में कुल कितने दांत होते हैं? तो ऑप्शन दो देखिए, ऊंट में कुल चौंतीस दांत होते हैं। कितने होते हैं? चौंतीस दांत दोस्तों। अगला क्वेश्चन, एक थुई के ऊंट को कहते हैं, जो एक थुई वाला ऊंट होता है उसे क्या कहते हैं बताइए?
क्या कहते हैं उसे? ड्रोमेडरी ऊंट या अरबियन ऊंट, दोनों नामों से जानते हैं। तो ऑप्शन तीन, एक व दो दोनों सही रहेगा यहां पे। अगला क्वेश्चन, जब मादा पशु अपना दूध स्वयं थनों से पी लेता है तो उसे रोकने के लिए लगाया जाता है, क्या लगाया जाता है? क्रेडल लगाया जाता है, क्रेडल। नंबर एक ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन इक्यानवे, दो थुई का ऊंट पाया जाता है। दो थुई का ऊंट कहां पर? चाइना, चीन के अंदर। नंबर तीन ऑप्शन आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, चार वर्ष के नर ऊंट को कहते हैं, चार वर्ष का जो नर ऊंट होता है उसे क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? टोडियो। चार वर्ष के नर ऊंट को टोडियो कहते हैं। ऑप्शन दो सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, चार वर्ष के मादा ऊंट को क्या कहते हैं? चार वर्ष का मादा ऊंट क्या कहलाता है? टोरडी। क्या कहलाती है? टोरडी। ऑप्शन चार सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, वयस्क नर ऊंट को क्या कहते हैं? जो वयस्क नर ऊंट होता है उसे कहते हैं माइया। क्या कहते हैं? माइया। ऑप्शन एक आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन 95 है, दूध में कौन सी शर्करा होती है? दूध में कौन सी शर्करा होती है? लैक्टोज। कौन सी होती है? लैक्टोज। ऑप्शन तीन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, कान को काटकर निशान बनाना किस पशु में सामान्य है? कान को काटकर निशान किस पशु में बनाए जाते हैं? तो ऑप्शन तीन सुअरों में। किन में बनाए जाते हैं? सुअरों के अंदर दोस्तों। ऊंट का प्रेगनेंसी ऑर्गन है, ऊंट का प्रेगनेंसी ऑर्गन होठ दोस्तों, होठ। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन अट्ठानवे, किस उम्र के गोवंश में अस्थायी दांत, दूध के दांत स्थायी दांतों में बदल जाते हैं गोवंश में? तो ऑप्शन एक सही रहेगा, पांच वर्ष की उम्र में। ऑप्शन एक सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, वह नर पशु जो पशु ताव यानी मद में है या नहीं पता लगाने के काम आता है उसे कहते हैं, कौन सा नर पशु होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं टीजर। क्या कहते हैं? टीजर। नंबर चार ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सौ, नर गोवंश जिसे दो वर्ष की उम्र पर बदिया कर देते हैं, नर गोवंश जिसे दो वर्ष की उम्र पर बदिया कर देते हैं उसे बेल या बुलोक, बेल बुलोक कहते हैं। ऑप्शन तीन यहां पे सही रहेगा दोस्तों। तो कुल मिलाकर जो पशुपालन से रिलेटेड हम 1500 क्वेश्चन देख रहे हैं, आज की इस क्लास के साथ हमारे लगभग 900 क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो चुके हैं। पशु परिचर भर्ती की निःशुल्क तैयारी इसी यूट्यूब चैनल पर करवाई जा रही है, जिसमें राजस्थान जी के कंप्लीट करवा दिया गया। साइंस, मैथ और पशुपालन की क्लासें वर्तमान में चल रही है, प्लेलिस्ट में जाकर आप अटेंड कर सकते हैं। पशुपालन के 1500 क्वेश्चन चल रहे हैं, राजस्थान जीके के 2500 क्वेश्चनों की सीरीज चल रही है, तो उनको अटेंड करें, उनसे बाहर एक क्वेश्चन आपके नहीं जाएगा दोस्तों। ये जो कंप्लीट चीजें हैं ना, जो यहाँ पे करवा रहा हूं, इनके नोट्स, इनकी PDF Kuchaman online classes app पर उपलब्ध है, वहां से आप इनको प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों। आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना। जय हिंद, जय भारत।